अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज हम डिस्कस करेंगे spiral of silence theory. Theories of communication की ही एक Theory है spiral of silence Theory. तो सबसे पहले हम देखते हैं इसकी हिस्ट्री को, ठीक है। तो जो एलिज़ाबेथ थी वो कौन थी? एलिज़ाबेथ जो थी वो जर्मन पॉलिटिकल साइंटिस्ट थी, ठीक है। और जो इसके न्यूमैन थे वो इनके वो थे हस्बैंड थे। जो एलिज़ाबेथ थी वो पब्लिक ओपिनियन रिसर्च की प्रेसिडेंट थी और जो इनके हस्बैंड थे वो पब्लिक ओपिनियन ऑर्गेनाइजेशन के बुक के फाउंडर थे। उन्होंने फाउंड किया था उस बुक को, पब्लिक ओपिनियन ऑर्गेनाइजेशन को। उसके बाद एलिज़ाबेथ ने 1974 में spiral of silence Theory को दो साइंटिफिक आर्टिकल में क्या किया था, फर्स्ट टाइम प्रेजेंट किया था। उसके बाद 1980 में जो spiral of silence Theory पे जो फर्स्ट बुक थी वो लिखी गई थी, एलिज़ाबेथ ने लिखी थी और जर्मन में वो पब्लिश हुई थी। उसके बाद जो इसका फर्स्ट एडिशन था वो इंग्लिश में पब्लिश हुआ था ठीक चार साल बाद 1984 में। एलिज़ाबेथ पॉलिटिकल जर्मन साइंटिस्ट थी और ये दोनों हस्बैंड वाइफ थे। एलिज़ाबेथ न्यूमैन, इनके जो न्यूमैन है ना, इनके हस्बैंड थे। तो इन दोनों ने इस Theory पे काम किया था, ठीक है। उसके बाद ये कब हुआ था ये Theory? इस Theory पे तब फोकस किया गया वर्ल्ड वार टू के दौरान, जब उन्होंने देखा कि हिटलर की डोमिनेशन को देखा, तब जो जैव्स थे वो मिनॉरिटी थी। तो वर्ल्ड वार टू के दौरान ही spiral of silence Theory का प्रपोज किया गया। तो उन्होंने जो मिनॉरिटी के मिनॉरिटी के स्टेटस पैटर्न को देखा, उनके बिहेवियर को बहुत तरीके से समझा और इस पर ही उन्होंने इस Theory को क्या किया, प्रपोज किया। जब ओपिनियन, उन्होंने ये कहा कि जब ओपिनियन में मेजोरिटी शामिल हो जाए तब मिनॉरिटी फिर साइलेंट हो जाती है। तो इसी कंसेप्ट के ऊपर ये सारी Theory को लिखा गया, ठीक है। नेक्स्ट आप देखें तो यहाँ लिखा होगा it was made for both politics and mass communication. मतलब ये जो Theory है ये पॉलिटिकल भी है और mass communication Theory भी है। उसके बाद the main idea is that people influence each other. इसमें ये बताया गया है कि इसका जो मेन आइडिया वो ये है कि लोग जो है ना अपने जो वो सोचते हैं ना वो एक दूसरे को बताते हैं। वो अपनी जो होती है ना अपनी थॉट्स, अपने व्यूज़ वो एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं सोशल इंटरेक्शन के साथ, और फिर देखते हैं कि क्या उनके व्यूज़ मेजोरिटी के साथ मिल रहे हैं। अगर उनके व्यूज़ मेजोरिटी के साथ मिल रहे होते हैं तो वो क्या करते हैं, वो खुश हो जाते हैं और अपनी बात बहुत अच्छे तरीके से बताते हैं। लेकिन अगर वो देखते हैं कि उनके व्यूज़ मेजोरिटी के साथ नहीं मिल रहे तो वो क्या करते हैं, वो चुप हो जाते हैं, वो साइलेंट हो जाते हैं। इस तरह ही इसका कंसेप्ट दिया गया। उसके बाद लिखा हुआ है according to spiral of silence theory individual will be more confident and outward with their opinions when they notice that their personal opinion is shared throughout a group. उसने कहा कि जो इंडिविजुअल है ना वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाता है वो फिर बहुत सोच समझ के बोलता है जब उसे पता होता है कि बहुत ज़्यादा लोग उसकी बात सुनने वाले हैं, मतलब उसकी एक बात को पूरे ग्रुप में क्या किया जाएगा, शेयर किया जाएगा, तो वो क्या करता है, सोच समझ के बोलता है बड़े कॉन्फिडेंट के साथ। तो वो ये देखता है, क्योंकि वो देखता है कि इतने ज़्यादा लोग बैठे हुए हैं, अगर उसकी बात गलत होगी तो उसकी इंसल्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह क्या करता है कि इंडिविजुअल बहुत सोच समझ के बोलता है और अगर उसके व्यूज़ नहीं मिल रहे होते सबके साथ तो वो क्या करता है, वो साइलेंट ही रहता है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसका कंसेप्ट। इसका कंसेप्ट ये है कि लोग किसी भी इंट्यूशन या अवेयरनेस के थ्रू ये जान लेते हैं कि मेजोरिटी क्या सोचती है। इसके बाद जो उनके व्यूज़ होते हैं तब तक लाउडली नहीं बताते जब तक वो मेजोरिटी के साथ अपने व्यूज़ को कंफर्म ना कर लें। अगर एक पर्सन है कि जिसके व्यूज़ हैं वो मेजोरिटी के साथ मैच हो जाते हैं तो वो अपने व्यूज़ को ज़्यादा अहमियत देता है और ज़्यादा बार बताता है। दूसरी तरफ देखें तो लोग अपने ओपिनियन और अपने व्यूज़ को अपनी हद तक रोक के रखते हैं। अगर वो ये बात देख लें कि मेजोरिटी के व्यूज़ चेंज हैं और ये चीज़ जो होती है उनके ख़ुद के ओपिनियन में भी चेंज ले आती है और फिर उनका ख़ुद का ओपिनियन भी मेजोरिटी जैसा बन जाता है। इसमें आप डायग्राम देख रहे हैं image of the spiral of silence theory. तो इसमें एक तरफ लिखा हुआ है opinion expressed as dominant by mass media और दूसरी तरफ लिखा हुआ है interpersonal support for deviant opinion. तो एक तरफ तो हमारे पास डोमिनेंट ओपिनियन है जो मैस मीडिया हाईलाइट कर रहा है और दूसरी तरफ हमारे पास डेविएंट ओपिनियन है जो डोमिनेंट से डिफरेंट है, ठीक है। जो डोमिनेंट ओपिनियन से डिफरेंट डेविएंट ओपिनियन रखने वाले लोग हैं वो डिफरेंट हैं। लेकिन जब ये दोनों चीज़ें आपस में मिलती हैं, नीचे लिखा हुआ है amount of people not openly expressing deviant opinion and are changing from deviant to dominant opinion. लेकिन जब ये दोनों चीज़ें आपस में मिक्स होती हैं तो क्या होता है, तो वो लोग जो डोमिनेंट से डेविएंट रखते हैं वो ख़ुद भी मैस मीडिया की वजह से वो इसको इतना ज़्यादा, मतलब मैस मीडिया डोमिनेंट ओपिनियन को इतना ज़्यादा हाईलाइट कर देता है कि जो डेमिनेंट डेविएंट ओपिनियन रखने वाले होते हैं ना, वो डेविएंट को छोड़कर डोमिनेंट की तरफ चल चले आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, spiral of silence Theory चलती है। तो एक एग्जांपल से हम देखते हैं, बहुत सिंपल सी एग्जांपल हम सब ने एक्सपीरियंस की होगी। कई बार ऐसा होता है कि जब हम क्लासरूम में होते हैं तो जो हमारे सब्जेक्ट टीचर होते हैं हमें कुछ बताते हैं, समझाते हैं, तो हमें वो चीज़ समझ आ जाती है। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि वो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं हमें समझ नहीं आती, मतलब मैथ का कोई फार्मूला तो हमें समझ नहीं आया, ठीक है, कुछ चीज़ें हमें समझ नहीं आती तो हम सोचते हैं कि शायद ये सिर्फ हमें समझ नहीं आई, ये आसान थी लेकिन बाकी सबको समझ आ समझ आ गई है। तो हम क्या करते हैं, हम टीचर से अपने पूछने से डरते हैं कि टीचर क्या कहेगा कि बाकी सबको समझ आ गई है, सिर्फ तुम्हें समझ नहीं आई। तो इस तरह आप क्या करते हैं, आप चुप रहते हैं।
अब नहीं बोलते। तो ये भी एक स्पाइरल ऑफ साइलेंस का ही कंसेप्ट है।
तो अब हम फीचर्स की बात करते हैं, features of spiral of silence theory. तो जो सबसे फर्स्ट वाला एरो है उसके मुताबिक हम देखें कि जो उन्होंने कहा कि जो नेम है ना spiral of silence Theory, ये एक ऐसी फ्रेज़ है जो ये कहती है कि जो लोग होते हैं ना वो अपने आइडियाज़ किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहते, ख़ासकर तब जब वो ये जान लेते हैं कि उनके आइडियाज़ मेजोरिटी के साथ मैच नहीं होते। मतलब कि जब उन्हें ये ऑब्ज़र्व कर लेते हैं कि वो मिनॉरिटी में आ रहे हैं, मेजोरिटी में नहीं आ रहे, तो वो क्या करते हैं, वो चुप रहना पसंद करते हैं। वो अपने जो व्यू पॉइंट है वो पब्लिक के साथ शेयर नहीं करते। ख़ासकर इसकी दो वजह होती हैं, फियर ऑफ आइसोलेशन और सेपरेशन की वजह से, कि या तो उसे आइसोलेशन का डर होता है या उससे सेपरेट होने का डर होता है कि उसे ग्रुप से अलहदा ना कर दिया जाए कि ये गलत बोलता है या इसने सही व्यू पॉइंट नहीं देता, तो इस तरह से, ठीक है। जो सेकंड नंबर पे फीचर है वो मैस मीडिया। ये है कि मैस मीडिया जो है ना वो लोगों के ओपिनियन बनाने में, ओपिनियन फॉर्मेशन में बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है, ठीक है। spiral of silence ये Theory के इफ़ेक्ट में भी मीडिया का बहुत ज़्यादा रोल होता है। जब इंफॉर्मेशन जो होता है मीडिया प्रोवाइड करता है मैस मीडिया के ज़रिए, ठीक है, तो जो एक इंडिविजुअल होता है वो अपने सोशल इन्वायरमेंट के मुतल्लिक मज़ीद जानता है, उससे ज़्यादा पता चलता है अपने सोशल इन्वायरमेंट का उस इंफॉर्मेशन से के ज़रिए जो मैस मीडिया के ज़रिए उसे मिली होती है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इससे एक तो उसकी इन्फॉर्मेशन में इजाफ़ा होता है, उसकी इन्फॉर्मेशन में इजाफ़ा हुआ तो उसके क्या हुआ, उसके ओपिनियन क्रिएट हुए, ठीक है। तो मैस मीडिया ने क्या रोल प्ले किया, एक इंडिविजुअल के ओपिनियन बनाने में रोल प्ले किया। उसके बाद जो मैस मीडिया क्या करता है, एक स्पेसिफिक कंडीशन प्रोवाइड करता है कि एक पर्सनस को कि वो डिसाइड कर सके कि जो उसके जो ओपिनियन है वो मेजोरिटी के साथ मैच हो रहे हैं या मेजोरिटी के साथ कंट्राडिक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो जो मैस मीडिया डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हेल्प करता है पब्लिक पब्लिक ओपिनियन इंफॉर्मेशन में और इंकरेज करता है spiral of silence Theory को, ठीक है। उसके बाद थर्ड पे देखें तो थर्ड पे ये कह रहे हैं कि जो spiral of silence Theory है वो कंसर्ट करती है फोर डिफरेंट एलिमेंट्स से, जिसमें मैस मीडिया आ जाता है, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन आ जाता है, सोशल रिलेशन आ जाता है, इंडिविजुअल एक्सप्रेशन ऑफ ओपिनियन आ जाता है। मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो चारों एलिमेंट्स होते हैं ना, ये पब्लिक ओपिनियन फॉर्मेशन में बहुत ज़्यादा रोल प्ले करते हैं। मैस मीडिया तो हमने बात की कि मैस मीडिया क्या करता है, पब्लिक ओपिनियन फॉर्मेशन में हेल्प करता है। इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन जो होती है वो भी बहुत तरीके से हम जब करते हैं सराउंडिंग में अपने ओपिनियन के बारे में, जो हमारे खुद अपने जो इन्वायरमेंट, सोशल इन्वायरमेंट के मुतल्लिक जो हमारे खुद के होते हैं ओपिनियन, उसके बाद सोशल रिलेशन करके जो हमारे सोशल रिलेशंस होते हैं उससे हम एक दूसरे के साथ डिस्कशन करके क्या करते हैं, अपने ओपिनियन के फॉर्मेट करते हैं। उसके बाद इंडिविजुअल एक्सप्रेशन ऑफ ओपिनियन आ जाता है। तो मतलब कहना ये चाह रहे हैं कि ये जो चारों एलिमेंट्स हैं ना, ये पब्लिक ओपिनियन में और spiral of silence Theory में बहुत ज़्यादा रोल प्ले करते हैं।
ठीक है।
तो इसी के साथ हम अपना लेक्चर फिनिश करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसका सेकंड पार्ट डिस्कस करेंगे, जिसमें स्पाइरल ऑफ साइलेंस का फ्रेम डिस्कस करेंगे, कंडीशन डिस्कस करेंगे और क्रिटिसाइज़ किया जिस जिसने इस Theory को वो देखेंगे। आप इसका सेकंड पार्ट देखना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें वीडियो को अगर आपको वाकई में पसंद आई है तो। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।